अजाद रिपोर्ट अजम शेदपूर में अब का स्वागत है ये फटफट जानते हैं देश और दुनिया के कुछ बड़ी सुर्खियों को राची हिंसा परकेंद्र ने राची पारल से मांग गया रिपोर्ट अब तक 25 एफाई यार दर्ज 29 लोगों को नामज़त किया गया भारते रुपया पहली बार 78 रुपया परतिया अमरीकी डॉलर की पार हुआ अब तक की नियुनतम स्थर पर पहुँचा सराय केले में परशासन ने अबेद मायनिं के खलाफ करवाई की नीम टी में इटर भटा को दौस्त किया गये के खलाफ इफाई यार दर्ज फिरॉल्ड मामल में राहुल गांधी की एडी के सामने पेशी बनी पॉलिटिकल इवेंट पार्टी कारे करता बेरेकट तोड़कर राहुल कांधी के पास पहुझे पैदल मार्च करके D दफतर पहुझे राहुल कांधी बेहल प्रेंग का वाडरा भी थी साथ अभी नियूस लिखे जाने तक E.D. राहुल कांधी से अंदर पुस्ताश कर रही है और मुल्क भर में कॉंग्रिस सी कारे करता एहतिजाज कर रहे हैं हाला कि पुलिस ने उस अलाके की घेरपंदी कर दी है और अभी धार 146 लागू कर दी गई है पुलिस ने कॉंग्रिस के कारे करता हूं समेत रंदीप सिंग सूर्जेवाला चतीसगर के सीम भुपेश बेगल तिक विजैस सिंग पवन खेड़ा जैसे बड़े नेताओ को डिटेन भी कर रहा है प्राफिट मुहमत के खलाफ बोलने वाली नुपोश शर्मा के खलाफ कोईट में इंडियन्स ने बहुत ही जोओदार परदर्शन किया लेकिन बिना गुवर्मेंट के अजाज़त के परदर्शन करने की वज़ा से कोईट ने उन सभी निर्वासियों का वीज़ा रद कर दिया है बेज़े गए निर्वासियों केंदर अब डिपोर्ट करने की तियारी हो रही है कोट रोड धार्ती कोड़ा मंदर के पास ट्रक ने मारी कार को टकर किसी के हताहत होनी के खबर नहीं केंदर स्वास्त मंतरी के साथ आज हमारे राज्यू स्वास्त मंतरी बना गुपता निकी बैठक जारखन के स्वास्त छेतर में चल रहे तैयारी horizont के बारे में उन्हें चानकारी दी पुलिस मुदेसर की मौत के F.I.R दर्ज नहीं कर रही है अब बार बार सुबह साम करके धाने बना रही है और इफाई आर पढ़के वापस भेज़ती रही है शुक्रिया